हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश एनसीईआरटी क्लास सेकंड का chapter one, first day at school. I wonder if my drawing will be as good as theirs. इसमें एक छोटा सा बच्चा है, वो स्कूल जा रहा होता है, उसका पहला दिन होता है, तो वो सोचता है, वंडर का मतलब होता है सोचना। वो ये सोचता है कि क्या मेरी जो ड्राइंग है वो अच्छी होगी उतनी ही जितनी दूसरे बच्चों की होगी। I wonder if they will like me or just be full of stares. फिर वो सोचता है कि बाकी बच्चे जो होंगे क्या वो मुझे पसंद करेंगे या फिर वो मुझे घूरते रहेंगे। स्टेयर का मतलब होता है घूरना। I wonder if my teacher will look like mom or gran. बच्चा सोचता है कि जो मेरी टीचर होगी वो मेरी मम्मी जैसी लगेगी या फिर मेरी दादी जैसी लगेगी। मॉम का मतलब होता है मम्मी, ग्रैंड का मतलब होता है दादी माँ। I wonder if my puppy will wonder where I am. बच्चा सोचता है कि क्या मेरा जो पपी है वो ये सोचेगा कि मैं कहाँ चला गया हूँ। और पपी का मतलब होता है जो डॉग का बच्चा होता है उसको हम पपी कहते हैं। तो पूरी पोएम की एक बार फिर से समरी देखते हैं। एक बच्चा जो है वो स्कूल जा रहा होता है, उसका पहला दिन होता है, वो बहुत सारी चीज़ें सोचता है। वो सोचता है कि क्या मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी होगी जितनी बाकी बच्चों की है। फिर वो सोचता है कि बाकी बच्चे क्या मुझे पसंद करेंगे या फिर वो सिर्फ मुझे घूरते ही रहेंगे। फिर वो सोचता है कि जो टीचर होगी हमारी वो मेरी मम्मी जैसी लगेगी या फिर मेरी दादी माँ जैसी लगेगी। फिर वो सोचता है कि मेरा जो पपी है घर पे, क्या उस वो ये सोचेगा कि मैं कहाँ चला गया हूँ। अब देखिए हमने इसमें कौन-कौन से नए वर्ड सीखे हैं। हमने सीखा है वंडर। वंडर का मतलब होता है सोचना। ड्राइंग का मतलब तो जो हम ड्राइंग चित्र बनाते हैं हम अपनी ड्राइंग बुक में, वो होती है ड्राइंग। स्टेयर का मतलब घूरना, ग्रैंड का मतलब दादी माँ, पपी का मतलब होता है कुत्ते का बच्चा। और ये वंडर को यूज़ करके हम देखिए सेंटेंस कैसे बना सकते हैं। I wonder if the sea is blue. मैं सोचता हूँ कि क्या जो वो होता है हमारा सी होता है वो नीले रंग का होता है। सी का मतलब होता है सागर। अब हम देखिए क्वेश्चंस देखते हैं। What does the child in the poem think about his drawing? तो हम इसका आंसर ऐसे देंगे, the child in the poem think about his drawing that whether his drawing will be as good as others or not. इसका मतलब है ये बच्चा सोचता है, क्वेश्चन का ये मतलब है कि जो चाइल्ड है वो सोचता है पोएम में कि क्या उसकी ड्राइंग, मतलब उसकी ड्राइंग कैसी होगी। तो इसका आंसर होगा कि बच्चा ये सोचता है कि उसकी ड्राइंग बाकी बच्चों से अच्छी होगी या उनकी जैसी होगी या नहीं होगी, वो ये सब सोचता है। What does the child wonder about his teacher? So the answer is the child wonders whether his teacher will look like his mother or grandmother.
Do you think the child would like to carry his puppy to school? आपको क्या लगता है वो अपने पपी के बारे में सोच रहा था कि वो ले जाएगा तो उसको कैसा लगेगा या फिर नहीं ले जाएगा? तो हम इसका आंसर दोनों वे में दे सकते हैं। अगर हम कहें कि हाँ वो ले जाना चाहता था तो हम ऐसे कहेंगे yes the child would like to carry his puppy to school because he loves him very much. और नहीं तो नो। वैसे तो इसका आंसर येस ही देना चाहिए क्योंकि वो अपने पपी के बारे में सोच रहा था, मतलब उससे प्यार करता होगा और चाहता होगा ले जाना, तो इसका आंसर इसी तरह से येस में देंगे। फिर हम लोगों को जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है उसको देखते हैं। इसमें लिखा गया है do you remember your first day at school? क्या आपको अपना पहला दिन जो था स्कूल में वो याद है? तो आपको कैसा लगा था? पहला फेस है एंग्री। एंग्री मतलब होता है गुस्से वाला फेस। शाय, शाय का मतलब होता है शर्माना। हैप्पी का मतलब होता है खुश। सैड का मतलब होता है दुखी। तो आपको कैसा लगा था अपने स्कूल के फर्स्ट डे? आप इसमें टिक कर सकते हैं जो भी आपको लगा था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है when you entered your class what did you like? फिर जब अपनी क्लास में पहली बार गए थे तो आपको क्या पसंद आया था? तो आप इसमें जो भी आपको पसंद आया हो वो लिख सकते हैं। आपको टीचर पसंद आए हो, अपने बच्चे पसंद आए हो, क्लास की बेंचेस पसंद आए हो या बोर्ड पसंद आया हो, तो आप ऐसे लिख सकते हैं when I entered in the class I liked the black board most, ऐसे करके लिख सकते हैं। Who was the first friend you made? जो आपका फर्स्ट फ्रेंड होंगे उनके आप नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर what did you enjoy doing the most? आपको सबसे ज़्यादा क्या करना अच्छा लगता है? तो आप आंसर दे सकते हैं जैसे कि I enjoying playing the most. Do you have a pet at home who waits for you to come back from the school? क्या आपके घर में कोई पालतू जानवर है जो आपका इंतज़ार करता है कि आप कब स्कूल से वापस आएंगे? अगर हाँ तो फिर दीजिए yes I have a pet at my home who waits for me to come back from school. फिर नेक्स्ट, ये तो एक्टिंग करने वाली चीज़ है, ये आगे कुछ, फिर एक नेक्स्ट इसमें पोएम है, ये आप पढ़ सकते हैं। और फिर हम लोगों को ये हिप्पोपोटामस, हिप्पोपोटामस जो है इसमें बताया गया है how many words can you make using letters from the word in the picture. मतलब ये जो पिक्चर है हिप्पोपोटामस की है, इसमें से आप कितने वर्ड्स बना सकते हैं। तो इसमें एग्जाम्पल में इन्होंने दिया हुआ है पॉट, तो हम पी ओ टी पॉट बना सकते हैं, पी ओ पी पॉप बना सकते हैं, और हम इसमें बना सकते हैं U S us, H I high बना सकते हैं, और हम क्या बना सकते हैं इसमें टी ओ पी टॉप बना सकते हैं। इस तरीके से हम इसमें काफ़ी सारे वर्ड्स बना सकते हैं। तो हम इसमें देखते हैं नेक्स्ट में बताया गया है कि हम क्या-क्या चीज़ें अपने स्कूल बैग में ले जा सकते हैं। तो क्या-क्या ले जा सकते हैं? स्केल, रूलर का मतलब होता है स्केल ले जा सकते हैं, शार्पनर, पेन, इरेजर, और हमारा टिफ़िन, हमारी पेंसिल, बुक्स भी ले जा सकते हैं। तो जो जो हम चीज़ें ले जा सकते हैं वो हम इसमें फिल कर देंगे। तो अब हमारा चैप्टर यहाँ पे यहाँ पे एक चीज़ और है। ये फिगर में एक बच्चा है, ये क्या कर रहा है? खाना खा रहा है, अपना नाश्ता कर रहा है। ब्रेकफास्ट का मतलब होता है नाश्ता। तो इसमें क्या आएगा? ईटिंग ब्रेकफास्ट। फिर बाइसाइकिल चला रहा है तो बाइसाइकिल क्या करते हैं हम? राइड करते हैं। इसका आंसर होगा राइडिंग बाइसाइकिल। ये बच्चा स्कूल जा रहा है तो इसमें आएगा गोइंग टू स्कूल। फिर नेक्स्ट है, ये दोनों बच्चे खाना खा रहे हैं तो फिर इसमें क्या आएगा? और खाना आपस में बांट रहे हैं तो इसमें शेयरिंग विथ फ्रेंड्स। फिर ये बच्चे पढ़ रहे हैं तो इसमें ऑप्शन में स्टडीइंग इन क्लास। अब जो फाइनल है हमारा क्या बचा है? आ, फिर वापस रिटर्निंग, वापस आ रहा है ना स्कूल से दूर जा रहा है तो फिर इसमें आएगा रिटर्निंग फ्रॉम स्कूल। तो यहाँ पे हमारा हो गया चैप्टर कंप्लीट। इसको आप अपनी बुक में फिल कर सकते हैं। तो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा और लाइक का बटन दबा सकते हैं अगर अच्छा लगा तो, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you so much.